यह है मेरा यूट्यूब चैनल CSP रिजवान इसको आप सब्सक्राइब कर लीजे सब्सक्राइब कर लीजे सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है इसमें कोई आपका पैसा नहीं लगेगा इसके लावा बेल आइकन को भी दबा दीजे ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके हैं तो आईए स्टाट करते हैं आज का नया चेप्टर घातांग और क्रड़ी इंडिच्स एंड सर्ट्स टीक है x की पावर n into x की पावर m बराबर होता है x की पावर m प्लस n x की पावर n into x की पावर m बराबर x की पावर m प्लस n इसका मतलब है आधार समानों गुणा हो रहा हो गाते जुड़ जाएंगी आधार समानों गुणा हो रहा हो गाते जुड़ जाएंगी अगला X की पावर M upon X की पावर N आदार समान हो भाव हो रहा हो घातें घड़ जाएंगी X की पावर M minus N दोस्तो इस चीज को छोटा मच समझेना कभी कभी सवाल इसमें फस जाता है और हम लोग नहीं कर पाते सवाल तो हर एक छोटी चीज सवाल की प्राथिम्सता बनाती है X की पावर M into X की पावर N बरावर X की पावर M minus N Next X की पावर M की होल पावर N किसी राशी की घात की उपर घात हो उनका अपस में गुणा होता है X की पावर N की होल पावर N है इसका मतलब है X की पावर M into N आदार समानों गुणा गुणा हो घातें जुड़ जाएंगी आदार समानों भाग गुणा हो घातें घड़ जाएंगी किसी राशी घात की उपर घात हो उनका अपस में गुणा होता है इसके बाद X की पावर 0 का मान बन होता है किसी की पावर अगर 0 हो तो उसका मान बन हो जाता है माली जी आपका नाम Mr. A है अगर आपकी पावर हमने 0 कर दी तो आपका मान क्या हो जाएगा बन तो इस प्रकार किसी की पावर अगर 0 हो तो उसका मान बन होता है Next X की पावर M गातें बराबर हो तो आधारों की तुलना कर सकते हैं और आधार बराबर हो तो घातों की तुलना कर सकते हैं आधार बराबर हो तो घातों की तुलना हो सकती है या घातें बराबर हो आधारों की तुलना हो सकती है मतलब X बराबर Y हो जाएगा Next condition एक्स की पवर एन बराबर एक्स की पवर ए इसमें घातें बराबर थी इसमें क्या बराबर हो जाएगा आधार जब आधार बराबर हो जाता तो घातों की तुलना कर सकते हैं मतलब एन बराबर ए हो जाएगा एन बराबर ए तो देखिए इसके आगे है जब पूरी राशी तो हम सभाल किस तरीके से करेंगी? आपने देखा होगा कभी-कभी सवाल आया था अंड रूड ुड बारह प्लस अंड रूड आइस तरीके से तो जब पुरी रास ही कर ढडी गत होगी तब सवाल कैसे करेंग की देखते हैंै? जिसे हमने कहादिया अंडारूड ए प्लस अंडारूड ए प्लस अंडारूड ए अप्टू अनंत तक यह साड़ी गई है अंडारूड ए प्लस अंडारूड ए अप्टू अनंत तक इस कंडिशन पर पनो करना क्या है इसके करना है दो क्रमागत फेक्टर ज्यान देना किरमागत होने चाहिए किरमागत फेक्टर किरमागत फेक्टर कर लोगे तो जो बड़ावाल आंसर आएगा तो बड़ावाल आंसर होगा जब प्लस की सीरी चल लएगा तो बड़ावाल आंसर और जब माइनस की सीरी चल लएगा तो छोटा वाल आंसर देखते है है कैसे ओढ़नाक के लिए अमने बताया अंदरुट 12 अंडरुट 12 आपक less अनार्ट एंडर टेवल गई है अपनिको देखना हैं यह 12 वह इसके दो कमाकत क्लिक्टर क्या हो सकते है चार तिया बारा चार तिया बारा बताई इसका अंसर क्या होगा इसका अंसर हो जाएगा चार क्योंकि पिलस की सीरीच चल लएए इसके क्रिमागत फेक्टर में से बड़ा वाला फेक्टर का अंसर हो जाएगा क्या आंसर होगा चार अंडरूट बारा प्लस अंडरूट बारा प्लस अंडरूट बारा अब तो कहाता हो जाएगा अनंत तक इसका अंसर होगा चार इसी तरीके से अगर हम कहें अंडरूट बारा माइनस अंडरूट बारा माइनस अंडरूट बारा अनन्त की टें फिल गई है बाताई इसका answer क्या होगा किर्मागत factor करलो 4 गया 12 इसमें 4 है तो इसमें क्या हो जाएगा 3 तो इस पर करें आपने अपने समझे जब पिलस की सिरी चलती है तो बड़ावाला answer जब माइनस की सिरी चलती है तो छोटावाला answer इसके आगे अंडरूड ए प्लस या अंडरूड ए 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 गोड़ा में चलती है अनन्द तक तो इसका अंसर भी भही होता है जिस रूप में सीरीच चल रही है इसका अंसर क्या हो जाएगा अंदरूड ए इंटू अंदरूड ए इंटू अंदरूड ए बरावर ए होगा ठीक है अंदर लाश्ट टॉपिक A इसका अंसर क्या होगा इसमें और इसमें अंतर केवल इतना है ये तो अनंत तक गई है लेकिन ये अनंत तक नहीं है ये विल्कुल perfect number तक आएगा इसमें पोने करना क्या है इसका formula होता है A की power 2 की power N minus 1 upon 2 की power N ध्यांदना A की पावर में है ये पूरा 2 की पावर N माइनस 1 अपॉन 2 की पावर N ठीके, देखते हैं N क्या है 1, 2, 3, 4, 5 जितनी बार कोई संख्यरेपीड हो N बराबर वही होगा N बराबर 5 ठीके, और A क्या है जो करड़ी के अंदर उसे गाएंगे A A की पावर 2 की पावर N माइनस 1 अपॉन 2 की पावर N जैसे सवाल आता अपना अंदरूट 2 अंदरूट 2 अंदरूट 2 अंदरूट 2, अंदरूट 2 N बराबर वही होगा है 5, आरम सुया का सवाल क्या होता फॉर्मुला A की पावर 2 की पावर N माइनस बन अपन टू की पावर एन एक ही पावर एक ही जगा पर दो है एक ही पावर टू की पावर एन माइनस बन अपन टू की पावर एन ठीक है तो हो जाएगा दो की पावर दो की पावर पांस की वाली कुतनी होती दो दूनी चार दूनी आड दूनी शोला दूनी 32 तो दो की पावर 32 माइनस बन केतना हुझाएगा 31 बटे 32 तो इस प्रकार आंसर हुझाएगा 2 की पावर 31 बटे 32 ठीके तो इस तरीगे से अपन जब पूरी राशी करड़ीगा थो तो पिलस की सीडि़ चल लए हो तो बड़ा वह वाला अंसर और अगर अनंत तक सीड़ी गई हो तो वह वाला अंसर हो जाएगा और जब गुणा नियत बार आए यानि एन बार फाइव तो टू की पावर टू की पावर एन माइनस बना पॉन टू की पावर एन